नमस्कार, News and Science में आपका स्वागत है क्या कभी किसे ने सोचा था कि हमारा जीवन इतना असान हो जाएगा कि हम पलक जपकते एक देश से दूसरे देश अपने मैसेज भेज पाएंगे या फिर कोसो दूर बैठे अपने रिश्टदारों से घंटों बात कर पाएंगे का आविशकार ने ये संभव कर दिखाया हम बात कर रहे हैं टेलीफोन की जो आज के मुबाइल की पहली पहचान है आजे के दिन यानिकी 3 मार्च 1847 को एडिनबर्ट स्कॉटलेंड में जन्में अलेक्सेंडर ग्राहम बैल टेलीफोन के आविशकार के लिए प्रसिद है की टेलीग्राफ तार के जरिये साउंड सिगनल भेजे जा सकते हैं उन्होंने इस पर शोट करना शुरू किया इसमें उनका साध्या उन्हें के एक दोस्त थॉमस वाट्सन ने बहुत दिनों से ये यंत्रों की जोड़ तोड़ करने के बावजूद भी उनको कोई सफलतार नहीं मिल रही थी एक दिन बैल अपने कमरे में और उनके दोस्त वाट्सन उपरी मन्जिल पर काम कर रही थे तब ही बैल की पैंट पर तेजाब गिर गया उनने वाट्सन को मदद के लिए आवाज लगाई नजाने आसपास पड़े तारों का कैसा सहयोग बना कि बैल की आवाज वाट्सन को उनके पास रखे कियंत्र से आते हुए सुनाई दी ये दो व्यक्तियों के बीच पहली बार की गई बात थी जिसमें बैल अपने सहायक थॉमस को कहते रहे मिस्टर वाट्सन कम हीर, I want to see you और इस तरह 1876 में टेलिफोन का आविशकार हुआ पूरी दुनिया ग्राहम बैल को टेलिफोन के आविशकारत के रूप में जानती है लेकिन उन्होंने तक्नीक और विज्ञान के शेत्र में और भी काम किये हैं उनकी जादतर काम साइन्स ओफ साउंज से ही संबद्दित थे जैसे मेटल डिजेक्टर की खोज, और जियोमीजर की खोज ग्राहम बैल के आविशकार ऐसी तक्नीक पर आधारिक थे जिनके बिना संचार क्रांती की कलपना भी नहीं की जा सकती थी दो अगस्त 1922 को 75 साल की उम्र में ग्राहम बैल का निधल हुआ उनको शद्धांजली देनी के लिए कैनदा और अमेरिका के लोगों ने अपने फोन कुछ देर के लिए बन कर दिये थे दोस्तों टेलिफोन छोड़के आज हम मुबाइल पर तो जरूर आ गये हैं लेकिन अगर ग्राहम बैल ना होते तो बाच्चीत इतनी असान नहीं होती आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताइए हमारा वाट्सेप नमबर स्क्रीन पर और वीडियो के दिस्क्रिप्शन पर दिया गया है साइंस जुड़ी और रोचक जानकारियों के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दमाना ना भूलें इस वीडियो को शेर करें ताकि और लोगों तक ये जानकारी पहुच पाए आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार